VM Tracker चैनल के नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे anganwadi कार्यकर्ता और सहायिका का प्रोफाइल अपडेट किस प्रकार से करना है और आप साथ में आपका आधार कार्ड भी वेरीफाई किस प्रकार से करना है। आज इस वीडियो के अंदर आपको पूरी जानकारी आपको बताई गई है। anganwadi कार्यकर्ता के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इस वीडियो को आपको पूरा वॉच कर लेना, पूरा देख लेना है, जिससे आपको पूरी जानकारी आपको मिल सके। चलिए हम जान लेते हैं कि जैसे कि अभी फिलहाल में कार्यालय से कहा जा रहा है कि दो दिन के अंदर आपके प्रोफाइल को अपडेट करना है पोषण ट्रैकर ऐप के अंदर। तो जैसे कि अभी फिलहाल में anganwadi कार्यकर्ता और सहायिका का दोनों का ही प्रोफाइल अपडेट होता है और साथ में आपको जो आधार कार्ड को भी वेरीफाई करना है, किस प्रकार से करना है। जैसे कि आप पहले ही आपका प्रोफाइल अपडेट है या आपके अभी फ़िलहाल में आपने अपडेट नहीं किया है, दोनों का ही आपका इस वीडियो के अंदर आपको जानकारी मिल जाएगी। अगर आपका पहले से अपडेट है और आपको इस तरह से आपका आधार कार्ड के पीछे आपको इस तरह से ग्रीन कलर का दो टिक आ चुके हैं, आपका वेरीफाई हो चुका है, तो वो anganwadi कार्यकर्ता आप वेरीफाई नहीं कर सकती है। अगर आपके इस तरह से दो टिक नहीं है तो आप वापस से इसमें जो आधार कार्ड है वो वेरीफाई कर लेना है। जैसे किस प्रकार से करना है, किस प्रकार से आपको जो पोषण ट्रैकर ऐप के अंदर प्रोफाइल अपडेट करना है वो जान लेते हैं। सबसे पहले हम कार्यकर्ता के लिए जान लेते हैं कि कार्यकर्ता अपना जो प्रोफाइल अपडेट किस प्रकार से करना है। आपको सबसे पहले आपको मोर या ज़्यादा वाला ऑप्शन पर आपको जाना है। यहाँ पर नीचे की ओर कोने के अंदर आपको मिल जाएगा। उस पर क्लिक करने के बाद में आपको इस तरह से पेज आपको ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर आपका anganwadi कार्यकर्ता का नाम और मोबाइल नंबर भी आपको देखने को मिलेगा और नीचे आपको प्रोफाइल देख के वाला ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, तो उस पर आपको क्लिक करना है। प्रोफाइल देखे पर आपको क्लिक करने के बाद में आपको इस तरह से आपका ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि सबसे पहले आपको आधार नंबर आपका टाइप करना है anganwadi कार्यकर्ता का। उसके बाद में आपका नाम लिखना है anganwadi कार्यकर्ता का। जो भी आपके आधार कार्ड के अंदर जो मीनिंग है वही मीनिंग यहाँ पर आपको होनी चाहिए। अगर आपने पहले अपडेट किया है, अगर मीनिंग गलत है तो आपको यहाँ पर मीनिंग सुधार लेना है। उसके बाद में आपको जन्मतिथि टाइप करना है, डेट ऑफ बर्थ आपको टाइप करना है। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ आपको जो आधार कार्ड के अंदर है वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर टाइप करना है। यहाँ पर आपको ध्यान देने का यही है कि आधार कार्ड वेरीफाई करने का यही है कि आपको जब आधार नंबर आपका सही होना चाहिए, उसके साथ में नाम है जो आधार कार्ड के अंदर है वही नाम आपका मीनिंग इसमें होनी चाहिए। उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ या जन्मतिथि है वो भी आधार कार्ड के अंदर सेम होनी चाहिए। तो जैसे कि आपको आधार कार्ड वेरीफाई कराना है या अपडेट कराना है, यहाँ पर प्रोफाइल अपडेट करनी है, तो आपको यह तीनों चीज़ आपके आधार कार्ड के अंदर सेम होनी चाहिए, तभी आपका आधार कार्ड वेरीफाई होगा। तो ये आपका हमेशा ध्यान रखना है। अगर आप ना यहाँ पर गलत एक भी मीनिंग भी गलत होगी नाम के अंदर तो भी आपका आधार कार्ड यहाँ पर वेरीफाई नहीं होगा। तो ये आपका ध्यान रखना है। आपका तीनों ही चीज़ें आपका आधार कार्ड के अंदर जो सेम मैच होनी चाहिए तभी आपका वेरीफाई होगा। चलिए आपको तीनों ही चीज़ें आपको एंटर करनी है। आधार नंबर, नेम और डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद में नीचे की ओर जाना है और सुरक्षित करें पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद में कुछ समय लेगा इसमें प्रोसेस के अंदर जो वेरीफाई करने के लिए।
वेरीफाई होने के बाद में आपको इस तरह से आपका ग्रीन टिक आ जाएगा आपका आधार कार्ड के पीछे।
अगर
आपने आधार नंबर, नेम और डेट ऑफ बर्थ आपने सही भरी और आपका ग्रीन टिक नहीं आ रहा है तो इसमें कुछ प्रोसेस लगेगा, कुछ टाइम लगेगा, उस टाइम टाइम लगेगा, दो तीन घंटे भी लग सकते हैं। तो आपका जो अगर आपने प्रोफाइल कर दिया और सुरक्षित कर दिया, आपने आधार नंबर और नेम और डेट ऑफ बर्थ आपने सही है तो आपका वेरीफाई हंड्रेड परसेंट हो जाएगा कुछ समय के बाद में। तो इसमें आपका टेंशन नहीं लेनी है, आपको एक बार आपका एक बार जांच कर लेनी है कि आपका आधार नंबर और नेम और डेट ऑफ बर्थ आपका सही होना चाहिए, तभी आपको सुरक्षित करना है। सुरक्षित होने के बाद में आपको छेड़खानी नहीं करना है, आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर वेरीफाई वाला टिक आ जाएगा। तो इस तरह से आपका जो आधार कार्ड है आपको वेरीफाई कर लेना है anganwadi कार्यकर्ता का। जैसे कि आधार वेरीफाई आपका तुरंत नहीं होता है, जैसे कि आधार नंबर, नेम और डेट ऑफ बर्थ आप लगाने के बाद में भी आप प्रोफाइल खोलोगे तो आपका सेम ही जो पिछला जो भी नेम है वही देखने को मिलेगा। तो जब तक आपका कुछ समय के बाद आपको वेट करना है, उसके बाद में आपका वेरीफाई आपका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा अगर आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ और आधार नंबर आपका सही होगा तो। और इसी तरह से आपको सहायिका का भी आपको प्रोफाइल अपडेट कर लेना है। जैसे कि आपको A W S profile update करे पर आपको जाना है, मोर पर जाने के बाद में A W S profile update करे पर जाने के बाद में इसी तरह से आधार नंबर, नेम और आपका जन्मतिथि आप सहायिका की एंटर करना है और आपको सुरक्षित कर लेना है। इसी तरह से आपका anganwadi कार्यकर्ता और सहायिका का दोनों का प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं और आधार कार्ड भी वेरीफाई कर सकते हैं। और भी इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल में जुड़ सकते हैं और इसी वीडियो को आपको लाइक ज़रूर करना है।